समस्तिपूर जिले के सेथपूर के किसान अपनी खेतों में इन दिनों एक ऐसा आम का पेड़ लगाया है जो बारहों मास फल देता है किसान राकिस कुमार पांडे ने बताया कि यह बारहों मास फल देने वाला नशल का आम का पौधा है जो ज़्यादा तर दूसरे राज्ये में होता है किशान ने बताया कि इस आम के पौधे के मुकाबले उत्पादन होता है जब यह आम का पेर पहली बार हमारे खेतों में फल दिया तो हमारे गाउं के आसपास के लोग पूछते पूछते हमसे काफी इसके बारे में जानकारे ली वहीं किशान राकिस ने बताया कि जब हम कोलकता गूमने गए थे तो उस दोरान छटपर्व का समय था परंतु उस समय में हम आम का पौधे में फल देख काफी चौक गए जिसके बाद हमने इसके आम के पेड़ के बारे में काफी जानकारी ली जब पता चला कि यह पौधा बारो मास फल देने वाला नशल का पौधा है तो हम इसके बारे में काफी शारी जानकारी गठा किये और फिर हम कोलकता से पौधा खरीद कर अपने गाउं लाए जिसके ब परन्तु जब यह पौधा बड़ा हुआ और मंजट देने लगा और फल भी देने लगा तो हमारे आसपास के लोग इस आम के वराइटी के बारे में काफी पूछने लगे जिसके बाद उन्होंने बताया कि यह आम का पौधा बड़ा होते ही यह उत्पादन अधिक देता है औ और इससे उप्ट किसान शलाना करीब छोलाख रुपे कमाते हैं का भी उत्पादन है अच्छा अगर इसमें जो है केतला आम तकता है तीनों फचल अगर साल में जोग ली जिये तो लगभग दसकुंटल के करीब यह यह सीजन में 67 रहता है और आइसे छोट के टाइम में दूसर उपे किलो रहता है कि बेहतर उत्पादम के शासत बेहतर मुनाफ़ाब देजिए अच्छे कितना पॉधा यह अप लगाएं यह एक्तेठ हो हम लगाएं क्या नाम हुआ है अमरा राकेश कुमार पांडे कुन जगा है साइधपूर